करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अभिशेक शर्मा और इस वीडियो में हम 21 अप्रेल तक के सभी इंपोर्टेंट करंट अफेर्स कवर करने वाले हैं फ्रेंड्स वीडियो को अन्त तक आप जरूर देखेगा आज आपको काफी कुछ जानने के लिए मिलेगा साथी गाइस इस सेशन को सुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा कि आप हमारी वन येर की मेंबर्शिप अवेल कर सकते हैं जिसके अंतरगत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी इसके लिए आप 249 रुपीज पे कर सकते हैं और ये membership आपकी एक साल के लिए वैलिट रहेगी इसमें आपको daily current affairs PDF, weekly PDF और monthly PDF प्रवाइट कराई जाएगी और जो भी हम topic wise current affairs से जुड़े हुए issues की वीडियो बनाते हैं वो भी आपको PDF format में provide कराई जाएगी membership पाने का link आपको इस वीडियो के first comment में मिल जाएगा कोई भी आपकी query हो तो comment box में हमें जरूर लखिएगा तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस video session की और 29 अपरेल से और एक साल आगे इनका कारेकाल बढ़ा दिया गया है साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि DCB Bank का headquarters मुंबई माराष्ट में है आगे बढ़ते हैं भारत ने किस देश के साथ समुद्री परियाव रण में परवेश कर रहे प्लास्टिक कचले की समस्या का सामना कर रहे सहरों के सम्बद में एक समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं आपके सामने हैं और correct answer होगा option B India signed an agreement with Germany on cities combating plastic entering the marine environment तो देखिए आपको यह जानना चाहिए इसमें कि यह जो समझोता है जर्मानी के साथ Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा sign किया गया है और दोनों देशों के बीच समुदरी कच्रे की रोकथाम के छेतर में सहयोग के उद्देश्य से सहयुक्त गोशना पत्र की रूप रेखा तै की गई है यानि समुदर में जो भी कूडा कच्रा डाला जाता है उसकी रोकथाम के लिए basically यह M.O.U. sign किया गया है अच्छा इसमें आपको यह भी जानना चाहिए कि इसमें जो भी परियास की जाएंगे इस तरह का यह रोकथाम के लिए जो भी परियास की जाएंगे तो इसको इस project के लिए भारत में उत्तरप्रदेश के केरल और अंडमाने निकोबार आइलेंड इनको select किया गया है और इनकी भी कौन से cities उत्तरप्रदेश में कानपूर, केरल में कोची और अंडमाने निकोबार में पोर्ट ब्लेयर इनको चुना गया है कितने time के लिए? फेस आउट सिंगल यूज प्लास्टिक by 2022 तो भारत चाहता है कि जो सिंगल यूज प्लास्टिक है 2022 तक उसको eliminate कर दे इस तरह के targets भी आपके exam में पूछ ले जाते हैं सिंगल यूज प्लास्टिक वो हता है friends इसको recycle नहीं किया जा सकता ठीक है हम उसको यूज करते हैं और फैक देते हैं जैसे कि यह पान गुट का आता है जिसमें या फिर यह rappers होते हैं टोफी के rappers या फिर जो food packaging होती है और यह bottles होते हैं straws होते हैं containers होते हैं ठीक है तो यह सभी single use plastics में आते हैं यह दुबारा फिर recycle नहीं हो करते हैं राष्टिय सिविल सिवा दिवस किस दिन मनाया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option डी नेशनल सिविल सर्विस टे इस ऑप्रेल 21 तो फ्रेंट्स यहर साल अप्रेल 21 इस दिन मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन सर्दार वल्लब भाई पटेल ने औल इंडिया सर्विसेज का गठन किया था सन 1947 में 21 अप्रेल 1947 को और उस वक्त यह हो मिर्स्टर ऑफ इंडिया थे साथी इन्होंने अपनी स्पीच में सिविल सर्वेंट्स को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया यह जो है इन्होंने कहा था और साथ ही आपको जानना चाहिए कि सबसे पहले 21 अप्रेल 2006 को नेशनल सिविल सर्विस टे भारत में मनाया गया विस्व टेबल टेनिस चैंपियंशिप किस देश में आयोजित की जाएगी ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी वर्ड टेबल टेनिस चैंपियंशिप विल बी हेल्ड इन युनाइटेड इस्टेट्स इस्पेसिफिक लिए बात करें तो फ्रें बोड़ी है जिसमें की जितने भी देशों के टेबल टेनिस असोशेशन से वह इसके साथ जुड़ी हुई है और यही इस तरह के चैंपियंशिप को और्गनाइज करता है तो इसका हैटक्वार्टर्स लुजैन स्विड़जरलेंड में है उस क्रिकेटर का नाम बताइए ज लिस्टा जो है फ्रेंड्स यह कंजूमर इलेक्टोनिक्स ब्रैंड है और इसने सुरेश रहना जो की क्रिकेटर है इनको अपना ब्रैंडम मेस्टर न्यूक्त किया है आगे बढ़ते हैं इलेक्टोरल बॉंड के माध्यम से दान देने वाले का नाम खोशित करने वाली पहल दोनेशन आई है तो उसका नाम इनोंने बताया है जानेगे इलेक्टोरल बॉंड के बारे में पहले तो जान लीजी हमन्स सोरिन है और यह जो हैं झारकंड की चीफ मिलिस्टर है अच्छा अब यहां पर देखिए पहले आप यह समझी किलेक्टोरल बॉंड के बारे में जल में issue किये जाते हैं और कोई भी maximum limit नहीं है इसमें और इन bonds को जो issue करने का या फिर in cash करने का जो अधिकार है वो sbi के पास है और आपको बता दें कि इन bonds पे जो donor है उसका नाम नहीं होता है ठीक है और इसको Supreme Court ने भी कहा है कि इसको political party जो है इस तरह के ये जो bonds होते हैं इनको misuse कर सकती है ठीक है और इन bonds को कोन खरी सकता है कोई भी जो citizen of India हो जो भारत का निवासी हो citizen हो उस वो इस bond को purchase कर सकता है ठीक है तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा काफी इसके लिए हम एक separate वीडियो भी बनाएंगे अच्छा अब देखिए जो ये जारखन मुक्ती मोर्चा है तो इनको donation मिली है एक करोड की किस के द्वारा हिंड आलको के द्वारा मिली है जो कि एक aluminum and copper manufacturing company है इसके द्वारा मिली है तो इन्होंने electoral bonds के थुरू दिया है वो bond का number भी इन्होंने बता दिया है तो political party जो है reveal नहीं करती है कि किस ने दिया है क्योंकि bond पर भी नाम नहीं होता है तो इन्होंने ये बता दिया है कि हेंड आलको ने हमको ये donation दी है और आपको बता दे कि जारखन मुक्ति मोडचा इसको जो इसके जो अध्यक्स हैं ये सीबू सोरेन है ये जारखन के पूर्व सीयम रह चुके है कि स्टार्ट अप इंडिया सीड फंड योजना के लिए निमली कितमे से कौन नोडल विभाग है options आपके सामने है और correct answer होगा option D department for promotion of industry and internal trade is the nodal department for the startup India seed fund scheme देखिए जानते हैं इसके बारे में नोडल मतलब की जो इसके किरियान में को देखेगा ठीक है किस तरह से चल रहा है ठीक है किस तरह से फंड डिस्ट्रिब्यूट करना है उसको यह department देखेगा देखिए सबसे पहले तो आप यह जाने कि जो इस्टार्ट अप इंडिया के दुआरा प्यूस गोлек के पास तीन मिनस्ट्री है यहाप जाती हैं जो की आदेखिए क्यों नोचल दुपर्टमर्ट्मर्स इंडिश्ट्री के तहत आता तो यहाँ पर नोडल दिपार्टमर्ट न की होगी मिनिस्ट्री ऑफ को मर्स and industry इसका मकसद क्या है इस scheme का मकसद क्या है देखिए start-up जो होते हैं ठीक है start-ups जो है अपना कुछ एक model बनाते हैं ठीक है या फिर अपना कोई उनका product होता है मान लीजे कोई start-up अपनी app बनाना चाहता है ठीक है उस app के लिए उसको कई चीजों की जरूत पड़ेगी ठीक है कुछ hardware भी उसको चाहिए होंगे कुछ software भी उसको चाहिए होंगे और उसको trial भी करना होगा तभी तो market में उता रहेगा जब पहले उसको trial करेगा उसको एक market भी चाहिए होगा ठीक है, मार्केटिंग की भी जरूत पड़ेगी तो इस सभी का जो इस सभी को जो है फंड प्रोवाइट कराना इन सभी अक्टिविटीज के लिए फंड प्रोवाइट कराना, ये इस Startup India Seat Fund इसकीम का जो है लक्ष है और साथ ही आपको बता दें कि इसका जो टोटल कोर्पस है ये 945 करोड है और ये अगले 4 सालों के लिए इसमें विभाजित किया जाएगा तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, अभी और भी इसमें आगे देखिए, अच्छा अब बात करते हैं, ये स्कीम, जो है, 3600 start-ups को जो है support करेगी through 300 incubators friends incubators क्या होता है incubators का मतलब होता है कि ऐसी organization जो कि start-ups जो होते हैं उनको help करे किस तरह से help करे, उनको management training दे, उनको office space provide करे, उनको guidance दे networking में उनको सायता प्रदान करे, तो उनको बोलते है incubators, जो भी start-ups को जो organization support करती है ठीक है उनको guide करती है उन्हें बोलते है incubators तो 300 incubators के तहट यहाँ पर 3600 startups को यहाँ पर support किया जाएगा अच्छा अब यहाँ पर यह जो DPIT है जो नोडल department है यह experts advisory committee इसको create करेगी इसका काम होगा कि यह जो startup India seat fund scheme है इसको execute और monitor करना साथ यह आपको बता दें कि पांच करोड रुपे तक के grants ठीक है जो भी incubators है जो मैंने आपको बता हैं आपर incubators उनको जो है यहाँ पर जारी किये जाएंगे अब यह जो selected incubators हैं यह 20 लाख का जो grants हैं यह जो startups हैं इनको distribute करेंगे किसलिए proof of concept prototype development product trial जो कि मैंने आपको पहली बता दिया है न इनको कोई product होगा उसके trial के लिए और prototype को develop करने के लिए ठीक है उसका concept क्या है उसके बारे में अगर यह चाते हैं उसको develop करना उसके बारे में 20 लाख रुपे तक जो है यह इसमें provide कराएंगे incubators जो है furthermore investment of up to 50 lakhs sell be provided to the startups for market entry ठीक है यह तो देखो तीन इन तीनों चीजों के लिए 20 lakhs हो गया और जो market entry है commercialization है ठीक है इन सब के लिए 50 lakhs रुपी जो है incubators in startups को provide कराएंगे आगे बढ़ते हैं पूर्व उपराष्ट पती Walter F. Mondeley जिनका हाली में निधन हो गया वे किस देश के थे options आपके सामने है और correct answer हो का option D so former vice president Walter F. Mondeley who recently passed away belong to United States तो friends United States के vice president रह चुके है under Jimmy Carter जब Jimmy Carter president थे तब ये vice president थे आगे बढ़ते हैं सुमित्रा भावे जिनका हाली में निधन हो गया किस छेतर से संबन्दित थी options आपके सामने है और correct answer होगा option D film industry तो friends ये मराठी cinema और theater में इनोंने काम किया है ठीक है और इनकी एक national award winning film भी है कासो तो ये आप याद रखिएगा कि ये national award winner है ठीक है और friends अगर आपको हमारे questions अच्छे लगते हैं तो like भी करते रही है क्योंकि देखे हमारा aim यही रहता है कि कम से कम समय आपका लिया जाए और जितने अच्छे से explain आपको किया जा सके छोटी सी छोटी बाते आपको समझाई जा सकें ठीक है उसको समझाने की पूरी कोशिश करते हैं तो इसलिए friends अगर आपको हमारा कारे परसंद आता है तो आप वीडियो को like जरूर किया कीजिए और share भी किया कीजिए ARC नियमों की समिक्षा करने के लिए RBI द्वारा गठित समीती की अध्यक्षता कोन करेगा options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D. सुदर्शन सेन so RBI sets up committee to review ARC rules देखिए RBI ने एक committee बनाई है ठीक है अब asset reconstruction companies जो है इनके role के बारे में समिक्षा करने के लिए जानेंगे इसके बारे में तो इसको जो अध्यक्षता करेंगे इसको जो इसको head करेंगे यह है सुदर्शन सेन तो 6 members का यह panel है सुदर्शन सेन के लावा यहाँ पर विसाका मुलिय, P.N. परसाद, रोहित परसाद, अभीजर दिवान जी और आर आनंद इस member में सामिल है आपको बता दे कि Asset Reconstruction Company यानि A.R.C. यह friend जो banks का जो N.P.A. होता है ठीक है? या फिर जो bad assets होते हैं उनको खरीदता है यह ठीक है? आपको जो non-performing assets, N.P.A. मतलब non-performing assets और bad assets जो होते हैं इनको खरीद लेता है ठीक है? ताकि bank जो है अपनी balance sheet जो है इसको clear कर सके हैं ठीक है? अच्छा अब यह किस के तहत register होता है? यह भी आपसे पूछा दा सकता है question तो friend जो serafacy 2002 act है इसकी section 3 के तहत यह जो है register होते हैं और साथी friends जब बात हो रही है आर्बियाई की तो आपको यह भी जानना चाहिए कि आर्बियाई ने हाली में regulations review authority 2.0 इसका गठन किया है और friends यह बहुत important है आपके लिए और इसके लिए एक अलग से module भी हमारे द्वारा provide कराए गया है आपको ठीक है यानि 1st April 1999 में भी इस तरह की एक committee इसने गठित की थी तो वह तो पहली थी तो इसलिए भी दूसरी बार करने है तो 2.0 इसका नाम लिखा गया है तो इसका मकसद यह है कि जो RBI के regulations है उनकी समिक्षा करना उनको और आसान बनाना ठीक है किस तरह से और आसान बनाए जा सकता है ताकि वे समझने में आसान हो उनका implementation आसान हो तो इसके लिए ये authority इन्होंने बनाई है और इसको जो chair person रहेंगे वे M. Rajaswar राओ रहेने वाले हैं और एक साली के लिए बनाई गई है और एक माई 2021 से अपना कारे करना शुरू करेगी तो friends यह आप वीडियो जरूर देखेगा बच्ची सिंग रावत जो हाली में जिनका निदन हो गया वे चार बार किस राज्य से सांसत थे options आपके सामने है और correct answer होगा option C उत्राखंट बच्ची सिंग रावत who passed away recently was a four-time MP from उत्राखंट और friends यह काफी senior BJP leader थे और union minister थे और चार बार MP रह चुके है कहां से अलमोडा पितवगर कॉंसिटुएंसी से अडल बिहारी वाजपई की गवर्मेंड में यह union minister of state for science and technology इस पत पर थे विश्व रशनात मकता और नवाचार दिवस किस दिन मनाया जाता है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so world creativity and innovation day is celebrated on April 21st तो friends इसका theme तो United Nations की website पर नहीं मिला अगर अब यह जारी कर देते हैं कोई theme तो आपको update कर दिया जाएगा assignment question में बता देंगे अब देख देते हैं friends previous assignment questions के answer विरुपक्ष temple is in which state? करनाटक Manas National Park is in which state? आसाम तो friends यह इसलिए चर्चा में है क्योंकि यहाँ पर जो राइनों की जो population है यह 2005 में 0 थी और अब 2021 में 48 हो गई है smart up grants are related to which bank? SDFC bank in which year was the National Stock Exchange NSE founded 1992 what was the theme of the Indian Air Force Commanders Conference 2021? reorienting for the future अब देखते हैं friends आज के assignment questions और अगर आपको हमारा content अच्छा लगता है friends हमारा explanation अच्छा लगता है तो वीडियो को like जरूर क्या कीजिए who is the chairman and MD of SIDBI India aims to eliminate tuberculosis by which year Ingenuity is the first helicopter to fly on which planet Bitcoin digital currency is related to which country which state announced Jan Anushasan Pakwada to contain COVID-19 तो friends काफी अच्छे questions हैं और current news में हैं तो इसलिए आप इनको जिनको नई आता है वो search कीजेगा और comment box में लिखेगा आपको तुरंत ये question बिलकुल याद हो जाएंगे हमेशा के लिए ठीक है क्योंकि आप दो बार पढ़ लेंगे एक बार तो आप Google में search करेंगे दूसरी बार आप इनको type करेंगे ठीक है तो friends ये ही आप जो है run निती अपनाए कीजिए ठीक है देखे थोड़ा hard work तो आपको करना होगा अगर आपको success पानी है ठीक है केवल हमारी वीडियो की बात न answer भी आता है तो वह भी आप हमें जरूर से बताया कीजिए और साथ में आप सभी current affairs funda को telegram पर भी जोइन कर सकते हैं यहां पर regular video updates और current quizzes हम आप सभी के लिए डालते हैं साथ ही discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं और telegram में जुड़ने का एक फायदा ये भी होता है कि कभी कभी YouTube जो है notification नहीं पहुचाता है जो भी subscribers हैं तो अगर आप telegram पर जुड़े हैं तो जब भी हम वीडियो अपने upload करते हैं तो तुरंथ telegram पर भी link share कर देते हैं तो उससे आपको पता चल जाता है ठीक है कभी कभी क्या होता है कि current affairs आपका miss हो जाता है क्योंकि आप तक notification न क्या है